हाय फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे बेहद ही फ़ायदेमंद Pumpkin seeds के बारे में, जिसको कि kaddukebij भी बोलते हैं। तो मैं आज आपके साथ सारी इंफॉर्मेशन शेयर करूंगी कि इसे किस हेल्थ प्रॉब्लम में किस तरह से लेना चाहिए, इसको लेने का सही समय और सही मात्रा क्या है, इसके फ़ायदा क्या-क्या है। Pumpkin seeds में बहुत ही अच्छी मात्रा में मिनरल्स और न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, जो कि हमारी कई सारी हेल्थ प्रॉब्लम को ठीक करने में हमारी मदद करता है। ये हमारी स्किन और हेयर प्रॉब्लम के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसमें vitamin K, omega six, manganese, magnesium, iron, copper, vitamin B two, folate, phosphorus, vitamin E और Fiber भी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। तो चलिए जानते हैं pumpkin seeds के फ़ायदों के बारे में। Pumpkin seeds magnesium का नेचुरल सोर्स है और magnesium अच्छी मात्रा में लेने से ब्लड फ्लो इम्प्रूव होता है, बीपी कंट्रोल में रहता है, heart health के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है, बोन्स हेल्थ के लिए भी हेल्पफुल है और magnesium अच्छी मात्रा में लेने से स्लीप क्वालिटी भी अच्छी होती है। तो जिसको नींद न आने की प्रॉब्लम है उसे सोने के समय आधा चम्मच pumpkin seeds लेने से नींद अच्छी आती है। इसमें बहुत सारे antioxidants पाए जाते हैं जो कि शरीर में से गंदगी और टॉक्सिन्स निकालने का काम करता है। आजकल हम बहुत सारा तला भुना मसालेदार खाना खाते हैं जिसमें antioxidants नहीं के बराबर होते हैं, इसलिए हमारी स्किन ख़राब हो जाती है, बाल झड़ जाते हैं, इम्यूनिटी डाउन हो जाती है। तो अच्छा नेचुरल antioxidants लेने से हमारी स्किन अच्छी हो जाती है, बाल झड़ना रुक जाता है और ओवरऑल इम्यूनिटी इन्हेंस होती है। Pumpkin seeds में zinc की भी अच्छी मात्रा होती है जिससे स्पर्म क्वालिटी इम्प्रूव होती है और मेल रिप्रोडक्टिव हेल्थ भी अच्छी होती है जिससे कि इनफर्टिलिटी के चांसेस कम हो जाते हैं। इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ भी पाई जाती है जिससे शरीर में कहीं भी सूजन हो तो ये हील करने में हेल्प मिलती है। इसमें Fiber की अच्छी मात्रा होने की वजह से शुगर भी रेगुलेट रहती है। Pumpkin seeds में कई ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है जिससे कैंसर का रिस्क भी कम हो जाता है। चलिए तो अब बात करते हैं इसे किस तरह से लेना चाहिए। अगर किसी को एसिडिटी की प्रॉब्लम है और पेट में गर्मी ज़्यादा रहती है तो ऐसे लोगों को इसे सात से आठ घंटे तक भिगो कर लेना चाहिए ताकि सीड्स की सारी गर्मी निकल जाए और ये पचने में हल्का हो जाए। सीड्स को भिगो कर लेने के कई सारे फ़ायदे हैं, जैसे कि ये कई बार न्यूट्रिशंस एब्जॉर्प्शन में बाधा डाल सकता है, इसलिए इसे भिगोकर खाने से ये पचने में बहुत ही आसान हो जाता है। जिन लोगों के पेट में कीड़े की प्रॉब्लम हो उन लोगों को pumpkin seeds को रात को भिगोकर सुबह खाली पेट लेना चाहिए। अब हम बात करेंगे कि इसको डेली कितना कंज्यूम करना चाहिए। तो किसी भी चीज़ की सही मात्रा हमेशा फ़ायदा ही फ़ायदा करती है और ओवरडोज हमेशा साइड इफ़ेक्ट ही करता है। तो इसका तीन ग्राम से लेके छः ग्राम तक यानी कि हाफ टेबल स्पून से लेके वन टेबल स्पून लिया जा सकता है।
तो आप Pumpkin seeds को कई सारे फॉर्म में कंज्यूम कर सकते हो, जैसे कि रोस्ट करके, भिगो करके, स्मूदीज़ में, सैलड में, सूप में, पीस कर आटे में भी मिला सकते हो, सब्जी में भी मिला सकते हो। तो आज की इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी दोस्तों ज़रूर बताइएगा और सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thank you.